हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं? आज हम Unit-7 सांख्यिकी तथा प्रायिकता का जो सेकंड पार्ट है आपका प्रायिकता, इसको स्टार्ट करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोबेबिलिटी यानी प्रायिकता। हेलो बच्चों, देखिए आपने स्टैटिस्टिक्स में यानी सांख्यिकी में अब तक तीन बातें पढ़ ली हैं, समांतर माध्य, माध्यिका और बहुलक। उसी का ही एक पार्ट है प्रायिकता, जो कि अलग चैप्टर होता है, लेकिन पार्ट इसी का बोलता है सांख्यिकी का। तो जो स्टैटिस्टिक्स का पार्ट है प्रायिकता यानी प्रोबेबिलिटी, इसका मतलब क्या है कि कोई भी चीज़ तुम देखते हो कि वो हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। तो किसी घटना के घटने की जो संभावना है, जो चांस है, जो पॉसिबिलिटी है, उसे हम प्रायिकता कहते हैं यानी प्रोबेबिलिटी। जैसे आप सिंपल भाषा में देखिए, अगर आप कोई कॉइन या कोई सिक्का टॉस करते हैं, उछालते हैं, तो उसके दो फेस हैं, एक पर हेड लिखा हुआ था, दूसरे पर टेल, यानी चित और पट। तो जब आप सिक्का उछालते हैं तो या तो चित आएगा या पट आएगा। तो हम कहते हैं कि भाई टॉस कर दिया, आपने कहा हेड, आ गया टेल, आपने कहा हेड और आ गया हेड। तो आप ये देखते हैं कि जो आपने बात कही वो आ भी सकती है और वो नहीं भी आ सकती। उसके दो ही पहलू हैं कि वो एक बार में आ भी सकती है कहते ही और दूसरी बार ना भी आए। लेकिन टोटल फेस दो हैं, तो कुल घटनाएँ तो दो हैं और आपकी पसंद की घटना केवल एक है, तो प्रायिकता बन जाती है वन बाई टू। तो वो कैसे बनती है, तो ध्यान रखना, किसी घटना के घटने की संभावना, किसी घटना के घटने की संभावना यानी उसका चांस, क्या चांस है, प्रायिकता कहलाती है। केवल इतनी बात ध्यान रखें। हम कहते हैं कि भाई अब जो कोई चीज़ घटता घटती है, जो कोई घटना घटती है, वो कोई चीज़ ऐसी भी होती है कि जो सही है, संभव है। कोई चीज़ ऐसी भी होती है कि आपने कहा कि भाई ये चीज़ होगी और वो बिल्कुल नहीं हो सकती। तो दो पार्ट्स बन जाते हैं, एक संभव और एक असंभव। जो संभव होगा उसकी प्रायिकता एक होगी, जो श्योर है मतलब उसकी प्रायिकता एक, और जो असंभव है उसकी प्रायिकता जीरो। अगर आपसे कहते हैं कि सूर्य पूरब से निकलता है, तो ये बात बिल्कुल सत्य है, तो ये संभव है, श्योर है, तो इसकी प्रायिकता एक होगी। और कहने लगे सूर्य दक्षिण दिशा से निकलता है या पश्चिम दिशा से निकलता है, तो आपका भाई ये तो है ही नहीं, कभी संभव ही नहीं, तो इसलिए इसकी प्रायिकता जीरो है। तो प्रायिकता हमेशा ध्यान रखें, वो कभी भी एक से ज़्यादा नहीं हो सकती और माइनस एक से कम नहीं हो सकती। तो जो इसकी सीमा है वो हमेशा जीरो से लेकर वन तक होती है। तो प्रायिकता ना तो नेगेटिव होती और ना ही जीरो से कम होती, यानी कि नेगेटिव नहीं हो सकती और ना ही एक से अधिक हो सकती। तो ये जीरो से वन तक होती है। असंभव जीरो, अपूर्ण हो, संभव हो तो उसकी वैल्यू वन। दो घटनाएं हमने बताई आपको कि किसी घटना के घटने की संभावना यानी कि पीई, घटना इवेंट्स है तो PE probability of an events, और घटना ना घटने की संभावना तो इसे नोट ई लिख देंगे, इनका टोटल एक होगा, या PE plus P not E को हम ई डैश लिख सकते हैं। तो कोई घटना घटना या उसके ना घटने की जो टोटल संभावना का योग होगा वो हमेशा एक होगा। अगर कोई कहने लगे कि भाई पी नोट ई फाइंड करें और पी तुम्हें पता है तो P not E equal to one minus P E. तो इस तरीके से हमें फॉर्मूला याद रखना पड़ता है। दो चीज़ याद रखनी पड़ेंगी कि श्योर घटना है तो प्रायिकता एक होगी और असंभव है तो प्रायिकता जीरो होगी। ये एमसीक्यूज में पूछ लिए जाते हैं, ये फॉर्मूला पूछ लिया जाता है। और जो प्रायिकता का फॉर्मूला है, चाहे तो प्रायिकता लिख दें चाहे पी इवेंट्स लिख दें, कुल घटनाएं घटेंगी, कुल कितनी घटनाएं हैं तो कुल घटनाओं की संख्या, ऊपर क्या लिखेंगे, घटित घटनाओं की संख्या, कितनी घटनाएं घटी और कुल कितनी घटनाएं थी उसका जो रेशो होगा उसे कहते हैं प्रायिकता, यानी कि इंग्लिश में favourable outcomes, favourable outcomes upon total आउटकम, यानी कि कुल कितनी घटनाएँ थी, टोटल आउटकम्स, और उसमें कितनी हमारी घटित हुई यानी फेवरेबल आउटकम्स, इनका रेशो बन जाएगा, उसे कहते हैं प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट्स। तो इस फॉर्मूले को आपको याद रखना है। अब इसके अंदर कोई चीज घटना ना घटनी हो तो पहले इसे फाइंड कर लें, फिर वन में से इसको लेस कर देंगे तो घटना ना घटने की संभावना आ जाएगी। तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है और इसी के बेस पर क्वेश्चंस करने हैं। मान लीजिए एक सिंपल एग्जाम्पल हमने लिया पहले कि आपने एक सिक्के को उछाल दिया और उछालने पर चित आने की प्रायिकता बताइए। तो हम कह रहे हैं कि चित और पट दो ही तो फेस बताए थे, हेड एंड टेल। तो हमने बताया कि जब एक सिक्का है उसके दो पहलू थे, चित एंड पट, तो हेड एंड टेल। अब हम कह रहे हैं कि भाई दो तो हमारे पास कुल घटनाएँ हैं या टोटल आउटकम्स है दो, और हम पूछे चित आने की प्रायिकता बताओ, तो इसमें चित एक बार आ सकता है तो वन बाई टू। कोई कह रहा है पट बताओ टेल, तो वो भी वन बाई टू। तो यहाँ क्या लिखेंगे हम, फेवरेबल आउटकम्स वन और टोटल आउटकम्स टू। तो यहाँ पीई की जगह हम क्या लिख सकते हैं, अगर हेड की बात कर रहे हैं तो हेड लिख देंगे, तो ये वन बाई टू हो गया। कोई पूछना है टेल की बताओ, तो ये हो गया वन माइनस पी हेड, ऐसे भी निकाल सकते हैं। तो हेड की है वन बाई टू, तो वन माइनस हाफ, ये भी वन बाई टू। तो आप देख रहे हैं कि पी हेड और पी टेल दो चीज आपने निकाली है। अगर हम ये कहते हैं P head plus P tail, तो ये भी वन बाई टू और ये भी वन बाई टू, तो two by two it means one. तो टोटल घटना हमारी जो संभावना होती है हमने बताया था एक होती है, और उसकी दो पार्ट है, दो one by two plus one by two, four part होते हैं one by four, one by four, one by four and one by four. इस तरीके से जो भी कंडीशन होंगी तो उन क्वेश्चन को हम इस प्रकार करते हैं। ये तो एक हमारे पास सिक्के की बात। अगर हम सिक्के दो दे दें आपको और उसमें कंडीशन लगा दें तो दो सिक्कों पर हम देखते हैं कि दो सिक्के अगर हमारे पास हैं, टू कॉइन्स, तो वहाँ जो संभावनाएं होंगी टोटल, पहले में भी हेड दूसरे में भी हेड, एच एच हेड हेड, पहले में हेड आ जाए, दूसरे में टेल आ जाए, एच टी। तीसरी कंडीशन पहले में टेल आ जाए, दूसरे में हेड आ जाए, और चौथी कंडीशन में दोनों में टेल आ जाए। तो चार संभावनाएं बनती हैं H H, H T, T H and T T. तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपके आते हैं, एक सिक्का उछालना या दो सिक्के उछालना। तो संभव प्रकार निकालेंगे, फिर जो घटित घटना है उनके बारे में जब बात करेंगे तो फिर वहाँ से हम काउंटिंग कर लेंगे। भाई अगर दोनों एच पूछता है तो फर्स्ट टाइम वन टाइम हुआ तो वन बाई फोर, दोनों टेल पूछता है वन बाई फोर, एच और टी पूछता है रिलेशन में तो टू बाई फोर, क्योंकि एच टी और टी एच। तो इस तरह से हम क्वेश्चंस करेंगे। यहीं आपके कार्ड के क्वेश्चन आते हैं जिन्हें आप ताश कहते हैं, कि जब आप ताश देखते हैं, ताश की गड्डी होती है, उसके अंदर बावन पत्ते होते हैं, फिफ्टी टू कार्ड्स। उन बावन पत्तों को अगर हम विभाजित करें तो पहले छब्बीस कार्ड देखते हैं हम और दूसरे छब्बीस कार्ड देखते हैं। ये रेड कलर के होते हैं और ये ब्लैक कलर के होते हैं। तो बावन में से छब्बीस रेड कलर के हो गए, छब्बीस ही ब्लैक कलर के हो गए। अब इन रेड कलर में भी डिवीजन हो जाता है, तेरह अलग और तेरह अलग। ऐसे ही यहाँ ब्लैक में भी तेरह तेरह अलग हो जाते हैं। इन्हें आप कहते हैं हार्ट और डायमंड। हिंदी में पान का पत्ता बोलते हो और ईंट का बोलते हो। तो तेरह पत्ते पान के और तेरह पत्ते ईंट के। ऐसे ही जब ब्लैक में चले जाते हो तो ब्लैक में आने के बाद आपके तेरह पत्ते क्लब और स्पेड। तो क्लब का मतलब है चिड़िया बोलते हो आप कि चिड़िया का पत्ता है, और इसे हुक्म का बोलते हो। तो इस तरीके से आपने इन बावन पत्तों को विभाजित कर लिया। बावन पत्ते विभाजित करने के बाद आपने देखा कि तेरह तेरह की वैरायटी में ये पत्ते डिवाइड हो गए। इनमें भी खास बात नोट करोगे जब, तो इसके अंदर वन लिखा हुआ होता है, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ये तो सब नंबरिंग वाले हैं। इसे आप एस बोलते हो इंग्लिश में या इक्का बोलते हो, फिर दो नंबर, तीन नंबर, ऐसे दस नंबर तक। फिर जब ग्यारह नंबर की बात आती है तो ग्यारह नंबर, बारह नंबर और तेरह नंबर, इन पर एक खास बात आ जाती है कि जो ग्यारह नंबर है उस पर जे लिखा हुआ होता है, जैक, यानी जिसे तुम गुलाम बोलते हो। क्यू पर बारह नंबर पर क्यू लिखा होता है, क्वीन, जिसे रानी बोलते हैं, और तेरह नंबर पर किंग लिखा हुआ होता है, जिसे राजा बोलते हो आप। तो इन पत्तों में खास बात नोट कर लेना कि जो ये पत्ते हैं आपके, जो कार्ड हैं, इन कार्ड में ये तेरह दिए गए हैं, वन से लेकर थर्टीन तक नंबरिंग, और हम कह रहे हैं टोटल बावन है, तो प्रत्येक पत्ता चार तरीके का होगा। अगर आप पूछते हैं जैक कितने होंगे, चार होंगे। कैसे होंगे देखो, एक हार्ट का होगा, एक डायमंड का, एक क्लब का और एक स्पेड। तो आपके पास हर चीज, हर पत्ता चार चार तरीके का होगा। उनमें चारों के नाम हमने बताई दिए, heart, diamond, club and spades. इन तीन कंडीशन में आप ये देखते हो कि इन कार्ड के ऊपर फोटो बनी हुई होती है। इसमें गुलाम की फोटो बनी होगी जे, इसमें क्वीन की रानी की बनी होगी, इसमें किंग की बनी होगी। तो इन्हें बोलते हैं फेस कार्ड, कि फोटो वाले कार्ड हैं। तो हमने बताया हर तरीके के चार हैं, तो चार तिया बारह, तो पूरे पत्तों में बारह फेस कार्ड होते हैं बेटा, ध्यान रखना। कुछ बुक वाले जल्दबाजी में गलत लिखे हुए हैं, वो सोलह लिख देते हैं। वो जो वन नंबर पर लिखा हुआ है, जब तुम एस बोलते हो, इक्का बोलते हो, तो सही फेस कार्ड में गिनते हैं, वो फेस कार्ड नहीं है, वो तो केवल एक सिंबल है। अगर डायमंड का है तो पूरे में पान का पत्ता बना हुआ होगा, ईंट है तो एक डिजाइन में डायमंड बना हुआ होगा, ईंट बनी हुई होगी, चिड़िया तो एक क्लब बना हुआ होगा, और हुक्म है तो उसका भी पान की तरीके से बीच में एक डंडी बना दी जाती है। तो उस तरीके की पहचान के लिए होता है। अगर दो नंबर है तो उसमें दो छोटे छोटे बने होंगे, तीन है तो तीन, सात है तो सात, और दस है तो दस। लेकिन ग्यारह पर ग्यारह कॉलम नहीं बनते, ना बारह पर बनते, ना तेरह पर, वहाँ पूरा पूरा किंग, क्वीन और जैक के रूप में वो इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन इस तरीके के फेस कार्ड होते हैं। तो टोटल कार्ड है फिफ्टी टू और फेस कार्ड है ट्वेल्व, ये जरूर याद रखें। और बाकी ट्वेंटी सिक्स रेड है तो ट्वेंटी सिक्स ही ब्लैक है, और थर्टीन थर्टीन ईच टाइप के हैं। और उनमें से भी वन टू थ्री फोर जो भी नंबर्स हम काउंट करेंगे वो सब जो नंबर है वो फोर फोर टाइम्स हैं। तो इतनी बात आपको याद रखनी है। ज़्यादा क्वेश्चन आपके कॉइन्स पर आते हैं या कार्ड्स पर आते हैं। कभी कभी बॉल के बारे में आते हैं तो उसमें बॉल में बता देते हैं कि भाई इतनी रेड कलर की बॉल है, इतनी ब्लू कलर की बॉल है, तो उसमें जैसा क्वेश्चन आएगा उसके हम बता देते हैं। चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं। सिंपल क्वेश्चन लिखा कि P E equal to zero point zero five, तो ई नहीं जो भी बताया था, तो ई नहीं की प्रायिकता ज्ञात कीजिए।
तो PE probability of an events 0.05। बेटा कभी कभी परसेंटेज में दे देते हैं, तो परसेंटेज को पहले 100 से डिवाइड कर कर वैल्यू में ले आएँ और फिर इसी तरीके से क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तो अभी एक फॉर्मूला बताया था P E plus P not E equal to one. तो अब आपको निकालना P not E equal to one minus P E. One minus इसकी वैल्यू रखेंगे जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो जीरो पॉइंट नाइन फाइव। ये आपका आंसर है बेटा। अगर आप इसको ऐड करोगे कि पी ई जीरो पॉइंट जीरो फाइव और P not E zero point nine five, तो इसका जो टोटल होगा वो वन होगा। ये हमने बताया था formula P E plus P not E equal to one. तो ये आपको चेक भी कर सकते हैं। अगर ये एमसीक्यू होगा तो चार ऑप्शन होंगे, जो सा ऑप्शन आपका ठीक होगा उसको आप टिक करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए जो हमने अभी कार्ड के बारे में बताया था, इसमें सारी बातें आ गई आपके पास कि बावन पत्तों की एक अच्छी प्रकार से फैटी की गड्डी है। आपने गड्डी ली, उसके अंदर बारह बावन पत्ते हैं, आपने उसे सफर किया। तो जब आपने उसे फैट लिया अच्छी तरीके से, तो ये नहीं पता कौन सा नंबर पर कौन सा पत्ता मिक्स कर दिया मतलब, और उसमें से एक पत्ता निकाला जाता है। तो आपसे कहा कि बावन पत्ते हैं, कोई सा एक पत्ता निकाल लीजिए। तो वो एट रैंडम एक पत्ता निकाल रहे हैं हम, तो निम्नलिखित को प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो देखिए पहला पार्ट पूछा, कुल पत्ते कितनी है? बावन। कुल घटनाएँ लिख लो या संभव प्रकार लिख लें या कुल घटनाएँ। अब लाल रंग का बादशाह, अभी हमने बताया था कि लाल रंग के दो तरीके के कार्ड होते हैं, एक बताया था हार्ट का, एक बताया था डायमंड का। तो जैसे हम कह रहे हैं कि हर चीज चार चार है, तो चार में से दो लाल रंग के होंगे, दो काले रंग के होंगे। तो लाल रंग के बादशाह होंगे केवल आपके पास दो। तो लाल रंग का बादशाह आने की प्रायिकता देखो बच्चा, जब किसी क्वेश्चन में बहुत सारे पार्ट्स हों तो हम इसे E one, E two, E three, E four, E five लिख सकते हैं, या ब्रैकेट में लाल रंग का बादशाह ऐसे लिख सकते हैं। तो अगर इतना बड़ा ना लिखते हो तो पी ई वन यानी पहली घटना आने की संभावना। तो जैसे हमने लिख के बताया तो ऐसे लिखोगे आप हर पार्ट में। तो कुल कितने पत्ते हैं? बावन। या हर बार ना लिख के एक बार फॉर्मूला अवश्य लिख दें, घटित घटनाओं की संख्या, इसी को याद रख लें केवल, अपॉन कुल घटनाओं की संख्या। देखो बच्चों, घटित घटनाओं की संख्या यानी कुल संभव प्रकार और कुल प्रकार। अब मैंने बताया कि लाल रंग यानी घटित घटना का मतलब है लाल रंग का बादशाह आने के प्रकार। तो घटित घटनाएं कितनी हो सकती हैं? दो, अब कुल है बावन, तो एक बटे छब्बीस। अब बार बार फॉर्मूला लिखते रहें और क्वेश्चन को करते रहें। ये तो पहला पार्ट हो गया आपका। देखिए दूसरा पार्ट, एक फेस कार्ड अर्थात तस्वीर वाला पत्ता। तो कुल फेस कार्ड कितने बताए थे? कितने बताए थे बेटा? बारह। वेरी गुड। कुल फेस कार्ड होते हैं बारह। तो अब आप कह रहे हैं कि उनमें से एक फेस कार्ड चाहिए हमें तस्वीर वाला। तो अब हमने इसकी बताया कि जो फेस कार्ड आने की प्रायिकता है आप उसको निकाल रहे हैं, तो उसे हमने बताया था ई टू मान लें। कुल फेस कार्ड कितने हैं? बारह, यानी घटित घटनाओं की संख्या बारह, कुल थे बावन पत्ते। तो आप इसे जब डिवाइड करोगे तो चार तिया बारह और तेरह चौका बावन, तो तीन बटे तेरह। थर्ड पार्ट फॉर्मूला बेटा एक लिखना, ये लिखते रहना फॉर्मूला कि favourable outcomes upon total outcomes, यानी घटित घटनाओं की संख्या अपॉन कुल घटनाओं की संख्या। बार बार आपको ये नहीं कि भाई हम इतने लिखेंगे भाई एक अनुकूल प्रकार कितने हैं, कित, किस कार्ड के कितने हैं या संभव कितने हैं। एक फॉर्मूला याद रखें, इसी से आपका काम चल जाता है। अब देखिए थर्ड में क्या पूछता है, लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता। देखो बेटा, लाल रंग और तस्वीर वाला पत्ता। अभी हमने बताया तस्वीर वाले पत्ते कितने हैं? बारह, और बारह में से छह कैसे होंगे? लाल, और छह कैसे होंगे? काले। मतलब जो कंडीशन है, जितने पत्तों की हम बात करते हैं उसके आधे कर दो तो आधे लाल और आधे काले। और जब पर्टिकुलर की बात कर दें तो फिर चार से भाग कर देना कि चार से भाग करने के बाद इतने डायमंड के, इतने हार्ट के, इतने क्लब के और इतने स्पेड्स के। ये बात ध्यान रखना, बहुत इजी क्वेश्चन है। अब लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता, तो पी ई थ्री, टोटल पत्ते कितने गड्डी में है? बावन। और लाल रंग, लाल रंग और तस्वीर वाला तो वो कितने हैं? छः। तो दो तिया छः, छब्बीस दूनी बावन, तो तीन बटे छब्बीस। अब देखो बच्चों, अब फोर्थ पार्ट देखिए, P E four, E one, E two, E three. E four में देखिए क्या पूछता है, पान का गुलाम, गुलाम कितने हैं? चार। एक पान का है, एक ईंट का है, एक चिड़ी का है और एक हुक्म का है। तो पान का गुलाम कितना है? एक। टोटल कितने हैं? बावन पत्ते। क्योंकि बावन पत्तों में से कह रहा है कि भाई निकाल दीजिए, क्या संभावना है? एक ही तो पत्ता निकलेगा। अगर पान का गुलाम गड्डी में से हटा दिया जाए, निकाल दो, कहाँ से निकालोगे? तो एक ही गुलाम है पान का, तो उसे आप कह सकते हैं वन बाई फिफ्टी टू। अब देखिए हुक्म का पत्ता, अभी हमने बताया था कि हर टाइप के पत्ते कितने हैं, आप बताइए? थर्टीन, वेरी गुड। तो थर्टीन है हुक्म के पत्ते और टोटल पत्ते हैं बावन, तो तेरह कम तेरह, तेरह चौका बावन, वन बाई फोर। और सिक्स्थ पार्ट है इसका, ईंट की बेगम। अभी हमने बताया था कि जैसे पान का गुलाम बताया एक होगा, ऐसी ईंट की बेगम भी एक ही होगी। तो पी ई सिक्स यानी सिक्स पार्ट। अब ईंट की बेगम एक है और टोटल पत्ते बावन है, तो वन अपॉन फिफ्टी टू। देखो बच्चों, अगर क्वेश्चन ये सिक्स मार्क्स का आ जाए तो आप देख लो कि एक फॉर्मूला रख दें और ये पता होना चाहिए कि टोटल घटना है तो बावन है और कौन सी घटना तुम्हारी घट रही है उसको नोट कर लें। लाल रंग का बादशाह दो है तो दो बटे बावन, ये आपने करा था फर्स्ट पार्ट। एक फेस कार्ड है, फेस कार्ड बताए थे बारह तो बारह बटे बावन, ये आपने कटिंग कर दिया, कटती है तो वैल्यू काट दिया, नहीं तो नहीं। लाल रंग की तस्वीर वाला पत्ता, अब तुमने कहा कि पत्ते जो फेस वाले हैं, जो तस्वीर वाले हैं बारह थे <clears throat> तो लाल रंग के छः हो गए तो छः बटे बावन। आपने कहा पान का गुलाम एक होगा तो एक बटे बावन, हुक्म के पत्ते तेरह थे तेरह बटे बावन, और ईंट की एक बेगम होगी तो एक बटे बावन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंदें।
लाल गेंदों की संख्या तीन और काली गेंदों की संख्या बराबर पाँच। देखिए थैले में लाल गेंद भी डाल दिया आपने और काली भी डाल दी, तो कुल कितनी गेंदें होंगी? इन दोनों को जोड़ देना, three plus five equal to eight, यानी आठ गेंदें कुल हैं। जैसे भी हमने बताया कि ताश के पत्ते हैं, चार तरीके के थे और दो रंगों के थे, लाल के और काले के, तो टोटल थे बावन। तो इसी प्रकार हमने कहा कि लाल गेंद थैले में डाल दो तीन, काली गेंद डाल दो पाँच और मिक्स कर दो, टोटल गेंद हो जाएंगी, गिनती करोगे तो आठ। अब ये कह रहा है कि यदि इस थैले में से एक गेंद यादृच्छिक निकाली जाए, यानी एट रैंडम निकाली जाए, हमें नहीं पता, देख के नहीं निकालनी, हाथ तुमने डाल दिया, आंखें तुम्हारी बंद, जब फेस तुम्हारा कहीं और और हाथ तुम्हारा कहीं और। तो ये कह रहा है कि इसकी प्रायिकता होगी। अब इस थैले में से यदि एक लाल गेंद निकालनी है हमें, तो अभी हमने बताया था कुल घटनाओं की संख्या, कुल कितनी गेंदें हैं? आठ। एक ही फॉर्म याद रखें बस केवल, favourable outcomes upon total outcomes, घटित घटनाओं की संख्या अपॉन टोटल घटनाओं की संख्या, यानी घटनाओं की कुल संख्या। तो कुल गेंदें हमारे पास आठ हैं। ये पूछा लाल रंग, लाल गेंद, लाल गेंद की संख्या कितनी है? तीन, तो तीन बटे आठ। फॉर्मूला हर बार लिखे हैं। अगर यहाँ पूछा काली गेंद, काली गेंद कितने? पांच, तो पांच बटे आठ। और यहाँ कहते हैं हरी गेंदों की संख्या, कि आपको दे दिया थैले में लाल गेंद है, काली गेंद है, इस थैले में से यदि एक हरी गेंद निकाल दी जाए तो इसकी प्रायिकता क्या होगी? तो बेटा ध्यान रखना कि जो चीज़ असंभव है तो हमने बताया था उसकी प्रायिकता जीरो होती है, तो इसमें ऑप्शन जीरो मिल जाएगा, तो आप जीरो को टिक कर देना। जब हरे का मतलब ही नहीं, उसमें डाली नहीं तो कहाँ से निकालोगे? तो अब आंसर है आपका थ्री बाई एट, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हरप्रीत ने दो सिक्कों को एक साथ उछाला। अभी हमने बताया था कि दो सिक्के एक साथ उछालने पर संभव प्रकार यानी संभव घटनाएं, घटनाएं लिख दीजिए।
देखिए जब दो सिक्के एक साथ उछालोगे तो हमने कहा कि पहले में हेड आएगा, तो हमने कहा कि दूसरे में हेड आ गया, ये तो कोई बात नहीं। हमने कहा पहले में हेड आया, अब तुम कह ले दूसरे में टी आया जी, ठीक है। पहले में हेड की जगह टेल, टेल आ गया, दूसरे में हेड ही आया और दोनों में टेल आ गया। इन चार ऑप्शन से अलग कुछ नहीं बन सकता। दोनों हेड हो सकते हैं, दोनों टेल हो सकते हैं, पहले में हेड हो दूसरे में टेल हो, या पहले में टेल हो दूसरे में हेड हो। तो ये संभव प्रकार है चार। अब ये क्या करा कि उसे कम से कम एक चित प्राप्त हो। अभी हमने बताया कि जो चित की बात करते हो और एक पट की बात करते हो, चित का मतलब हेड और पट का मतलब टेल, ये ध्यान रखना। तो जब फर्स्ट पार्ट करोगे तो कुल संभव प्रकार कितने हुए? चार, यानी जो घटित घटनाएँ हैं वो केवल देखनी पड़ेंगी, बाकी टोटल घटनाएँ हमारे पास चार। तो उसे कम से कम एक चित यानी एक हेड देखना है। देखो बेटा एक हेड कम से कम होना चाहिए, दो हो जाए कोई बात नहीं, एक हेड है, ये रहा हेड और ये रहा हेड, तो तीन कंडीशन में ऐसा है कि जहां कम से कम एक हेड हो। तो पी ई वन टोटल घटनाएं चार और कम से कम एक हेड आने की प्रायिकता पूछ रहा है, तो कम से कम एक हेड है तीन जगह, तो तीन बटे चार। बेटा फॉर्मूला हर बार लिखना ध्यान रखें, क्योंकि फॉर्मूला लिखोगे अगर वैल्यू भी गलत होगी तो उसके फॉर्मूले के मार्क्स मिल जाते हैं। एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है तो जितनी बार बार फॉर्मूला लिखोगे उतनी जल्दी फॉर्मूला याद होगा। घटित घटनाओं की संख्या बटे टोटल घटनाओं की संख्या, यानी कुल घटनाओं की संख्या, या favourable outcomes upon total outcomes. अब ये कह रहा है कि उसे एक चित और एक पट प्राप्त हो, एक चित और एक पट, इसमें क्या देख रहे हो, दोनों चित हैं, ये नहीं लेना, इसमें दोनों पट हैं, ये नहीं लेना। तो क्या करोगे अब, तो दो घटनाएं तुम्हारी बची, एक चित एक पट, एक चित एक पट, तो दो घटनाएं ये हो गई, टोटल चार है तो वन बाई टू।
ये आपका क्वेश्चन सोल्व हो जाता है कि कम से कम एक चित होगा तीन बटे चार, जरा देखो एक चित दो हो गए चाहे एक और एक, और दो में से एक चित तो एक बटे दो बार होगी तो दो बटे चार एक बटे दो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये अननोन वैल्यू दी गई है इसमें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। एक बैग में लाल गेंद ये पांच हैं, तो तक कुछ नीले रंग की गेंद। देखिए बेटा जब अननोन चीज हो तो उसे मान लेते हैं एक्स, तो माना नीले रंग की गेंदों की संख्या बराबर एक्स। अब हम कह रहे हैं कि लाल रंग की गेंद पांच है और नीले रंग की एक्स है, तो कुल गेंदों की संख्या लाल गेंद प्लस नीली गेंद, तो पांच प्लस एक्स। इसे पांच एक्स नहीं कहेंगे, पांच एक्स का मतलब होता है पांच की गुना एक्स में करना, दोनों अलग अलग है, ये कांस्टेंट टर्म है, ये वेरिएबल है, तो फाइव प्लस एक्स या एक्स प्लस फाइव। यदि एक लाल गेंद की अपेक्षा एक नीली गेंद की प्रायिकता दो गुनी हो तो बैग में नीली गेंदों की संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखिए पी रेड यानी रेड गेंद निकालने की प्रायिकता, यानी पी लाल लिख दें या पी रेड लिख दें। कुल गेंद हमारी ये रहेंगी पांच प्लस एक्स, और जब रेड की बात कर रहे हैं तो ऊपर रेड बॉल देखते हैं कितनी है, वो हमारी पांच, तो पांच अपॉन पांच प्लस एक्स। दूसरी नीली गेंद है, तो जब नीली गेंद है हमारे पास एक्स, तो एक्स और टोटल है फाइव प्लस एक्स, तो ये हो गई। अब ये कह रहा है कि नीली गेंद की प्रायिकता दोगुनी है किसकी, लाल गेंद की। देखिए प्रश्नानुसार यानी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो ब्लू गेंद निकलने की प्रायिकता है, नीली गेंद निकलने की प्रायिकता है, तो पी ब्लू ये दोगुनी है किसकी, लाल गेंद निकलने की प्रायिकता की, तो नीली गेंदों की संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखिए पी ब्लू कितनी है, x upon five plus x, दो गुना, ये आपकी five upon five plus x. अब इस फाइव प्लस एक्स को उधर ले जाएं या पहले इनकी मल्टीप्लाई कर लें, तो ऊपर क्या five two ten upon five plus x. तो ये पूछा नीली गेंद, नीली गेंद क्या मान रखी है हमने एक्स, तो इसका मतलब क्या है कि एक्स का मान पूछ रहा है, तो एक्स बराबर दस गुना पाँच प्लस एक्स बटे पाँच प्लस एक्स, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, एक्स बराबर दस। जब आपका ये एक्स बराबर दस आ गया तो अतः नीली गेंदों की संख्या बराबर दस। देखो बच्चों, ये जब दस आ गई तो इसे हम चेक भी कर सकते हैं कि अभी आपने निकाला था इसमें पी रेड फाइव और फाइव प्लस एक्स की वैल्यू कितनी आ गई टेन, यानी five upon fifteen equal to one by three. और पी ब्लू एक्स की वैल्यू कितनी है टेन और फाइव प्लस टेन यानी ten upon fifteen, five two या टेन, फाइव थ्री या फिफ्टीन, टू बाई थ्री। तो जो टू बाई थ्री आया ये इस वन बाई थ्री का टू टाइम्स हो गया। देखो तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, two into one by three, two one जा टू अपॉन में थ्री, और वन बाई थ्री को क्या लिख सकते हैं पी इंटू, तो पी रेड। तो आप देख सकते हैं कि P blue equal to two times P red. Relation भी था, वन बाई थ्री था या टू बाई थ्री, समझ में भी आ रहा है कि जस्ट डबल हो गया तो इसका डबल है, और वैसे भी कर सकते हो तो two into one by three और one by three means P red, तो P blue equal to two times P red. अगर दस गेंदें नीली होंगी तो उस स्थिति में नीली गेंद आने की प्रायिकता लाल गेंद आने की प्रायिकता की डबल होगी। देखो बच्चों, Vidya Prakashan Mandir आपको free of cost lecture provide करा रहा है, इसलिए आप इनकी प्रैक्टिस अच्छी तरह से करें और कोई भी क्वेरीज हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में डाल दें, आपका उचित आंसर दिया जाएगा। हैप्पी लर्निंग, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।